जोधा अप्रवाई इसका उदेश किसी भी समुदाय की भावनाओं को ठेस पहुचाना नहीं है यह तो हम भी जानते हैं महताप की शेहनशा को आगरा लौट जाना चाहिए था परन्त वो अब भी यहां है क्यों यह हम भी नहीं जानते खेर तुम सब लोग जाकर सो विश्राम करो सही समय आने पर हम स्वयम शेहनशा से बात कर लेंगे कौन है कौन है कौन है वापे शेहनशा आप इतनी रात रिक आप आप यहां पर क्यों आए और जब हमने आपसे आगरा लोट जाने के लिए कहा था तो आप गये क्यों नहीं और पंचायत में यह सब ना टक करने के क्या हाविश्यक्ता थी आप आराम से जोधा बेगम आराम से बैठी आराम से बैठी घेमे में क्यों आए पैरही बात जकने रात के अपके खेमे क्या करें तो रहे है तो गफिजास जोभचे यह मां अपके शोहर हैं जो गड़ित रहें जोधा भेगम हम जब चाहें जसावी एपसे में नहीं आ सकते हैं परन्तु शेंशा है संसे में हापर परशित्य अभिन ह और जो पंचायत में आपने खेल खेला उसकी क्या वश्यक्ता थी वो खेल नहीं तर्जोता वेकम वो वक्त की ज़रुद थी जब शेखून से नराज हो जाते हैं तो हम उन्हें बनाते हैं ना ठीक उसी तरह हमारी आवाम हमारी उलाद आज हमसे नराज है तो उनके गुस्ते क ऑसके बारे में सोचा बिल्खुल साही सोचा हम यहां रहकर हमारी आवाम की खित्मत करना चाहते हैं फिर आगरा का क्या होगा सल्दनात को पौन संभालेगा आप फिकर मत करिये उसके इंदिज़ाम भी कर दिया है है कि जब तक हम ना लोटे सल्दनात के वलियाद वहां की स सारी जमिदारियां समालेंगे और अकर कोई बड़ी बात हो जाती है तो उस बात की खबर वो हम तक पहुंचा देंगे आप समझ नहीं रहें जैशा समझ आप नहीं रहेंगे हैं जोधा बेगम क्यों जब आप यहां रहकर हमारी अवाम की खथमत कर सकती हैं तो आप क्यों नहीं कि आपको आपके शौर पर इतना भी यकीन नहीं है जोधा बेगम यहां रहकर हमारी अवाम की खथमत कर उसके दिल उसके यकीन को फिर से जीतना चाहते हैं एक एक शहांशा के असे फिना सही लेकिन आपके नौकर के असे इसे करेंगे आप पुचासद देंगी नामे हमारे माल के जो हमें कहेंगे हम वह सब करेंगे उसलिए जहां जीक है तो हम आपको भी आज्या देते हैं कि अभी आप इस खेमी से चली जाएंगे? हम समझ सकते हैं गाओं के मस्या के खेमे में अचानक से रात में गैर मर्द की मौशूद की लोकों के लिए शक की बात होती है, ठीक है, हम चली जाएंगे यहां से लेकिन जैसा हमने कहा, हम बस यहां अपसे मिलने आए थे, आपसे बात करने आए थे अपने सवालों के जवाब आपको देने आए थे चले जाएंगे यहां से अपना खेल रखेगा, हम? खुला हाफिस यह फर्मान स्वैम शैंशा ने बिजवाया है जब तक वो आगरा नहीं लोटते, सल्तनत का कामकाज आपको ही देखना होगा वली हाथ हम यह जिम्मदारी नहीं ले सकते, हर्किस नहीं परन्तु वली है, शैंशा के अनुपस्तिती में राज-काज का कारे समालना वली हैद के जिम्मदारी होती है और शैंशा का यह आदेश भी है दादी जान समझाएए ने, हम अवाम की जितने मदद बाहर रहकर कर सकते उतने इस महल में रहकर नहीं कर सकते मगर वली आहद, आगरा मेहकर सल्तनो समालना भी उतना ही जरूरी है सल्तना की सरहत के अंगर जहाएक और गरीबी और भूक मरी है वही सरहत के बाहर दिश्मनों ने अपनी महिम थेज करती है हमें कई एहव फैसले लेने बहुत जरूरी है मगर वह फैसले तो आपलोग भी मिलकर ले सकते या, ना? नहीं हुजूर वज्शिरों का काम है शैंशा को सलह देना फैसला लेना न हमारे अकिख्यार में है नहीं हमारे बस में इसलिए जब तक शैंशा ने आते, सारे फैसले आपको ही लेले हंगी हुजूर सलीम, अक्सर जरूरतें हमें मजबूत बनाती हैं और सिखाती भी हैं शायद ये मौकर तुम्हें इसी लिए बिला है कि तुम आने वाली जिम्मदारियों के लिए और मजबूत बन सको और कुछ सीख सको अब तक तुम बाहर रहकर अवाम की खिदमत कर रहे थे लेकिन अब तुम्हें महल में रहकर उनकी हिफाज़त के लिए फैसले लेने होंगे याद है बेटा, तुमने बच्पन में हमसे दो वादे किये थे एक के बड़े होकर तुम हमसे निकाह करोगे और दूसरा के हरम, महल और यहां रहने वाले सब की हिफाज़त करोगे हम तो सिर्फ तुम्हारी अपनी कही हुई बात तुम्हें याद दिला रहे हैं एक वादा तु तुमने तोड़ दिया, अब दूसरा मत तोड़ ना ठीक है दादीजान, हमें जिम्हेदारी कबूल है, मगर हम जो अवाम की मदद कर रहे हैं उसे जारी रखेंगे, हुकूमत और अवाम की खित्मत हम दोनों काम एक साथ करेंगी ठीक है वलिहाद, अब इसमें कोई समस्या नहीं मेरा बच्चा राम राम जी, राम राम, राम अरे सुर्जन, तुम आगे? जी चलो, रादा जी के पास खड़े हो जाओ, जो वो कहें, वो करना जी और मधुरा, तुम मेरे साथ आओ, मैं बताती हूँ तुम्हें क्या करना है क्यूं हम शेहिंचा को यहां लेकर आए अपने ही पाओं पर हमने खुद कुलाडी मार दी, अब इतने वुरे दिन आ गए हमारे, कि इसके होक्म को बचाना होगा हमे अरे वहां क्या देख रही है, आँ मेरे साथ यह, यह, हमारी, यह हमारी घरवाली है और इनसे काम नहीं होपाएगा न कि इसका काम हम कर लेंगा नहीं नहीं, जहां आप, वहां मैं, जब आप काम कर सकते हैं तो मैं तो करी सकती हूँ न लेकिन मधुरा आपसे काम नहीं हो पाएगा तो सीख लूँगी नहीं मधुरा आपके पती काम कर रहे हैं इतना ही परियाब थे आप रहने दीजे बहन अरे राधा जी आप मना क्यों कर रही हैं इस समय तो जितने हाथ होंगे उतना ही अच्छा है कोई अपने मन से सेवा करना चाहता है पुन्य कमाना चाहता है तो हम उसे क्यों रोकें अरे सुर्जम तुम खड़े क्यों काम पर लग जाओ और मधुरा तुम इनके साथ जाओ कई राधा जी हमें क्या काम करना है वो वहाँ पीछे भोजन बन रहा है तुम वहाँ पर जाकर साहिता करवा दीजिये जी ठीक है चंद्रा मधुरा को काम दिखाओ हाँ वहाँ सब लोग खड़ें आप उनकी मदद कर दीजिये अरे तू तो ऐसे डर कर बोल रही है जैसे ये मुगल सल्तनत की बेगम हो फटावट काम पर लग जाओ हम भूलेंगे नहीं चोथा बेगम कि आपकी वज़त से हमें क्या-क्या सहना पड़ रहा है अरे इन से नहीं होने वाला आओ मैं बताती हूँ तुमें आओ वली एहद का इकबाल बुलंद हो हुजूर डाग मुंची आपसे मुलाकात करना जाते हैं इचाज़त है जी अदाब वली है अदाब कई डाग मुंची साब आमेर से आपके लिए ये आया है रख दीजिये शुक्रिया मुगल सल्तनक के वलियत को हमारा प्रेम भरा प्रोणाम सफिकार हो जब से हम आपसे मिले हैं तब से लेकर आज तक एक पल ऐसा नहीं गया है कि हमने आपको समार्ण ना किया हो यहां पर सब कुशल मंगलय परंतु आगरा और मुगल सल्तनत में जो प्रकौप हुआ है उसके विशय में जानकर बहुत ही दुख हुआ है इश्वर से प्रातना करते हैं कि श्यगरी वहां सब ठीक हो जाए आपके लिए भेंट बेजी और हाँ एक हार अनारकली के लिए भी बिजवा है उस तक बिजवा दीजी खाँ तन्यवाद आपसे फिर मिलने की आशा में आपके पत्तर की प्रतेक्षा में आपकी मान भाई अज़र ये यह लिए अनारकली को भशवा दीशे जी आदभ ये वली आहद ने आपके लिए भिजवाया है वली आहद ने यहां आवाम भूख से पेहाल है उनकी राहत के लिए खजाने में रकम नहीं और शहसातिस जलीम हम पर किम्तिहार लुटा है कैसा दोगरा बढ़ता वही बाहर कुछ और चैता थे और अंदर से कुछ और अनार कली हम आपको कैसे बताएं कि हमारे अंदर क्या तुफान चल रहा है जब से मैं मालू हुआ है कि आपके नालात के जमेदार हम है नफरत होगी हमें खुद से हर बार ऐसा काम कर जाते कि हमारे मन में उनके लिए नफरत बढ़ी ही जा या खुदा कैसे इंसान ही यह मैं जाने कैसे इंसानियत भूलकर एहवानियत पर उतराय थी हमानार कली आपके साथ जो कुछ भी हुआ उसके लिए ना तो आपने हमें मुआफ किया और नहीं हम खुद को मुआफ कर पाए हमारे साथ चुकिया वो एक बार हम भुला भी दे थे मगर इस हरकत को हम कभी मुआफ नहीं करेंगे सूर्जन जी चूले पर से ये बर्टन तो उतारो जी जलाल याना हाथ इतना भी नहीं पता कि गरम बर्टन को कपड़े से पकड़ के उतारा जाता है सुमित्रा आओ तनिक हमारी मदद करो सुर्जन तब तक तुम दूसरा काम कर लो ये कर्ची लो और चूले पे पड़े बर्तन में डालकी हिलाओ दूद है उसमें धीरे धीरे हिलाना दूद बर्तन के तले को पकड़ेना बेशन धीरे धीरे करके डालना एक साथ सारा का सारा कि शुक्रिया है कि नहीं हम हम कर लेंगे हम कर लेंगे हम कर लेंगे अरे भाई सुर्जन वो बेचारी गुंगी बहरी है तुम जो कुछ भी कह रहे हो इशारे में कहो फिर समझेगी जानता हूं मैं तुम्हें कैसे पता अब यह भी तो आपने कहा अच्छा मजाग कर लेते हो हमें आप पर बहुत फक्र है काश तुम्हारे वालत भी मगल सल्तनत करें फक्र बन सकते हैं या अलला हूं मजदूनों का काम करते करते तो हम थग गए हैधर जी हैधर जी हाधर जी तो हम अपने करें खीर खीर? अम्मीजान ने बताया, किनो आपको खीर पूद पसंदे और हमें आप हम जानते हैं कि आपकी दी माग में क्या चब रहा है आप यही सोच रहो ना, किती हुब्सूरुत बला कॉन है आपके वाजू में है ना? बेशक ने, हम जानते हैं कि आप कॉन है आप शमा है, नाविदा खाला की बेटी लेटी, हम कर नाले पे लेठी थे हम नाविदा खाला आपको पता है आपकी खाला, आपकी खाला इसे देजी है हम शमा हमें पता है कि आपको है आप शमा है, नाविदा खाला की बेटी ने ने, ने, गोड़लन न quindi conscioush चमाद, कुले आपका, शारा मधा… लगता है कि इसे पम सुनाई देता है जाद़ा, ही तो तरीके में पम स्ञों इसदूलOkay तो आपको सुनाई नहीं देता, तो अब चिंदा मत कीजिए, होसला रखिए, हाँ मैं आपके साथ, आपकी शमा, खुदा ना आपको बहुत देगा, खुब देगा, नहीं या अला, इस आफस कैसे बचूँ, इसे किसे नचाने के बात कर रहे थे आप, देखे, आप यहां, रखिए, हम, काम करके आथे, खीर तो खांगे रही है, कैसा चल रहा है सब, मधूरा, जरा चालों की दवाई पकड़ाओ, या खुदा, यह दवाई का सिलसला कब खतम होगा, जरा इसे संभालो, कहो रुकमोनी, या अला, कैसा बच्चा है यह, कहाँ फज गई रुकईया, अलै निच्चु पोजा, यह गिला गिला क्यों लग रहा है, या खुदा, इसने तो हम पर, अरे, अरे, मधुरा, बच्चे को ऐसे नीचे मत रखो, गोद में ही रखो, कहीं किसी कीडे ने काट लिया, तो मुश्की रोजाएगी, यह बच्चे ने मुझ पर पेशाप कर दिया है, कोई बात नहीं, छोटा बच्चा है, कपड़े बदल लेना, काश हम आगरा में होते, तो इस कौशल्या को सौ कोड़े मारने का हुपम देते, तस मारते और एक गिनते, लाओ मेरा बच्चा मुझे दे दो, कैसी और अरत हो, एक बच्चा नहीं संभाल सकती, मैं कपड़े बदल कर आती हूँ, अरे नहीं, अभी बहुत काम पड़ा है करने को, वैसे भी अभी कपड़े गंदे हो नहीं है, आओ मेरे साथ, चलो, क्या है, क्या है, इस दूना भी है मेरे अच्छी जिप्ने भी काम है, तसको, आई बिखे लेंगे उसकी बातिह बहुत होँ है, झाल झाल शुक्रिया रुकए बेगम इतने काम इतने मेहनत की अधत नहीं होने के बावजूद आप यहां माले साथ देने आ गई आप किस कोशिश ने आप किस दिल में और भी बढ़ा दिया है जंदकी भर हम इन तुनों को याद रखेंगे शुक्रिया ओ सुर्जन कहां जा रहे हो ठंड है थोड़ा हाथ आके सेख लो आग जली हुई है कैसे दिन निकल पड़े काम में कुछ पता ही नहीं चला अहां आज दो पल आराम भी नहीं मिला इतनी ठकान है नीन भी नहीं आएगी आज लेकिन हमें नीदा रही है हम चलते हैं पर तुम उधर कहां जा रहे हो अपना खेमा तो उधर है ना वहां नहर की तरह पर तुम तो कह रहे थे कि सोने जा रहा हूं वो वो क्या है ना सुने से पहले एक बार नहाल लेना चाहते हैं दिन बर काम करके बहुत गंदे हो गए हैं सब की तरह बिमार नहीं पढ़ना चाहते हैं इसलिए पर समल के जाना वहाँ जंगली जानवर खुले आम घुमते हैं उस बात की फिकर आप ना करें उन्हें हम सुभालेंगे हम चलते हैं मैरे किये की सजा उसे क्यों दी मेरे गुनाओं की सजा उसे क्यों मिली असे क्यों मेली मेरे गुनाव किसा था प Capeох, Pada हम इसको क्या संगेते---- कहा ना? पेले षार उनच्छा करीबों के बातेग chapter इवहार मेरे शोजोव्ण हर्टें रपे विक पड़ेकरने इसको क्या आङए कहा ला? रक्षा करो बोपना, रक्षा करो, रक्षा करो आख करो क्या हroneじゃあ? paycheck एचा, एचा, आपने फिर पॉर्ष में चितर सपने देखा अब लीजे पानी पीछे, गहरी सांसे लीजे पानी पीछे बताई इस बार क्या देखा अपने सपने में आपने सपने में देखा कि अब गरीबों के बाती बठक रहे और पिर देवार पर जोर जोर से पना सर पटक रहे हैं और बार-बार कह रहे हैं कि हमारी गुनाओं के सजा इसे क्यों दी, हमारी गुनाओं के सजा इसे क्यों दी हम देवार पर अपना सर पटक रहे हैं यह तुम जबते कि इस अपने भी सच सब्स्तावित होगा सबस्कराइब के शुच्म निगे धो सकता है कि जादा अधक वजए से सपने आ रहे लाईंगे हम आपको बाती की इज़ो erlebt विक्र मत करें हम हंआपके साथ कि न सबस्क्राइब कि रादाजी जाग रही हैं क्या करें सुखी जी इस समय यहां क्यों आना हुआ वो कुछ औरती आई हैं दवा का थाल लेने के लिए ले जाते हैं ताकि सुभा दवा देने के लिए उपलब्द रहे हम आपको लाइके देते हैं जी शमा चाहते हैं इतनी रात में आपको परिशान किया अब आप सो जाएए कोई बात नहीं आप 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 सुछ अपने के बारे में सुचकर परिशान मत रहे ही का अरह मसे सोचाएगा अपना ख्यार रखेगा हुआ आप आप रहने दीजे हम परोज देते हैं नहीं दिन भर से तुम लोग काम में लगे हुए हूँ ठक गयोंगे आराम करो परन्तु हमने कहना तुम जाओ मुती राधा जी ये खाना उदर परोज देंगी अरे मधुरा ये मटक मटक कर क्या चल रहे है धीरे धीरे पाओं में मेहन्दी लगी है क्या अरे महरानी समझती है खुदको बैट गई खाना खाने के लिए उठ लेकिन खाना तो बैट कर ही खाऊंगी न अब सब खाने बैट जाएंगे तो परोज़ेगा कौन शरम ने आएगे तुझे चल जल्दी से रोटियां परोज चल काम चोर कहीं की बैट गई महरानी की तरह परोज परोज हां हां मधुरा ध्यान कहा है तेरा क्या रोटियां खतम हो गई है नहीं तू तुने रेवती को क्यों ने परोज़ी है हां भूल गई यह क्या महरानी समझ रही खुद को काम पूरा पड़ा है लोगों ने खाया नहीं काम चोर कहीं की आग लगे तेरे पेट को राधा जी किदर है क्या हुआ हां राधा जी आपको पंचायत ने बुलाया है अभी ऐसी आवश्यक्ता पड़ गई कुछ अधिक नहीं मालूम पर सुर्जन जी का मौमला है आपको फैसला करना है चलिए क्या हुआ अपके क्या सुर्जन में आप स्थान लीजिए अभी पता चल जाएगा क्या आप राध है राधा जी सुर्जन पर ये आरोप है कि आधी राध को अपना खेमा छोड़के जनाने खेमे के आसपास घूम रहा था